हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल आज हम न्यू यू यर के लिए एक काड बनाने वाले हैं आप इसे कोई भी परपस से यूज कर सकते हो हमने यह आप यू यू यर के परपस से ये काड बनाया है आप बड़े के लिए मिसिंग काड या फिर कोई भी परपस से आप इसको बना सकते हो तो देखते हैं उसके लिए क्या क्या मट्रियल चाहिए स्केच पेंड, डेकोरेशन के लिए कुछ मट्रियल, सीजर, ग्लू, वाइट शीट, ग्लू शीट, रेड शीट हमने यापे कॉंबिनेशन एकोर्डिंग ये कलर लिए है, आप जो कॉंबिनेशन लेना चाहिए ले सकते हैं तो देखते हैं इसको किस तरह से बनाना है हमने यापे वाइट शीट ली है, वाइट शीट को थ्री फोल्ड करना है तो ये A4 साइज से बड़ी साइज आपको लेनी है और 10x14 का कर्ट आपको करना है इस तरह से प्रिपैर होगा हो फ्रेंट्स इस तरह से वाइट शीट पे आप लोगों को 3 फोल्ड करना है और फोल्ड इस तरह से करना है कि अंदर के साइड में इतने स्पेस रहनी चाहिए हाट शेप ड्रॉ करना है हाट शेप ड्रॉ करने के बाद हम उसको कट कर देंगे इस तरह से हमने हाट शेप में कट कर दिया है अब हम ब्ल्यू चाट पेपर लेंगे उसको इस तरह से नीचे रखना है उपर वाले चाट पेपर की हेल्फ से हम ब्लू चाट पेपर पे रखके उसको ड्रॉ कर देंगे इस तरह से हमने ब्लू चाट पेपर में हार्ट शेप कट कर दिया है इसको हम ब्लू से अब चिपका देंगे इस तरह से हम चिपका देंगे उसके बाद हमने दो ब्लू चाट पेपर कट किये है अंदर जो साइज है उससे थोड़ा छोटा लेना है जिससे करके आपको चारो साइड प्रॉपरली दीख सके ब्लू चाट पेपर पहमने इस तरह से कट किया है कॉर्नर में हमने कुछ डिजाइन किये अपने कुछ डिजाइन कर सकते हो साइज हमें उस एकॉर्डिंग लेनी है कि अंदर के चार पेपर की चारो साइज हम इजिली देख पाए ये हार्चेप पर आउट् לי operational करनी है हमें ब्लैक स्केच पन या मारकर से आप कर सकते हो तो नीचे कोई भी चार पेपर, कोई भी रख पेपर आप रख सकते हो, क्योंकि आप यहां पे मार्कर से स्केच पैन से करोगे, तो नीचे गंदा ना हो. इस तरह से हमने बार के हाट पे ब्लेक कलर से आउटलाइन कर दी है, उसी तरह से अंदर हमने जो ब्ल्यू चार पेपर लगाई थे, उसे भी हमें चारो और से ब्लेक आउटलाइन कर देनी है. उसके बाद यहाँ पर हमने कुछ स्ट्रिप्स प्रिपार की है डेकोरेशन के लिए इस तरह से यह प्रिपार हो जाएगा यहाँ पर हम हैपी न्यूर लिखेंगे इस तरह से हमने यहाँ पर हैपी न्यूर लिखा है हाट कुछ डेकोरेशन करना है इस तरह से हमने हाट पूरा डेकोरेशन कर दिया है इन दोनों जगा पर आप कुछ वीशिश भी लिख सकते हो जो आपको लिखना चाहिए और कुछ डेकोरेट करना है तो डेकोरेट भी कर सकते हो इधर और इधर आप कुछ भी वीशिश लिख सकते हो इस तरह से हमने यहाँ पर डेकोरेट किया है आप कुछ भी डेकोरेशन कर सकते हो और यह जो खाली स्पेस है उसमें आप कुछ भी वीशिश लिख सकते हो इस तरह से हमारा पूरा काड रेडी है अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अगर अब भी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब पीजिए थैंक यू कर दो हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है